हेलो, गुड मॉर्निंग, कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब बहुत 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 अच्छे होंगे। और यहाँ पे सुबह सुबह का टाइम है। आज ना बहुत परेशानी हुई है, आज लाइट ही नहीं आया है पूरे दिन में हमारे यहाँ, और इसकी वजह से बहुत ज़्यादा दिक्कत हुई है। तो मैं यहाँ पे ना गेहूँ धोने की तैयारी कर रही हूँ, क्योंकि रामनवमी आ रही है और रामनवमी में ना हमारे यहाँ पूजा होती है, जिसे दाल वाली पूड़ी, गुड़ वाली खीर, ये सब ना चढ़ाया जाता है। उसके लिए ना साफ़ गेहूँ के मतलब साफ़ आटे से वो पूरी बनती है। नया चना होता है, गेहूँ भी नया होता है जो मतलब अभी कट के आए हैं वो वाली होती है। तो हमारे यहाँ घर पे गेहूँ आ गया है, तो वही मैं जो हूँ उसको पहले पानी डाल के मैंने फुला दिया था एक घंटे तक। और वैसे ना आटा बहुत अच्छा बनता है, अगर आप गेहूँ को ना अच्छे से धोने से पहले फुला दो ना, ये ऊपर तक एकदम आ जाता है अच्छे से फूल के। तो पूजा की तैयारी चल रही है घर में और परेशानी है तो पीछा नहीं छोड़ रही, लेकिन वो सुख और दुख तो ज़िंदगी के दो पहलू हैं, लगे ही रहते हैं किसी न किसी रूप में। तो घबराना नहीं चाहिए, मैं तो यही बोलूँगी, बीमारी है तो उसका इलाज है और वो दूर भी होगी, लेकिन यही है कि जिसके सर पे कोई चीज़ पड़ती है ना, ये वही चीज़ जान सकता है। दूसरों को सुनने में बहुत मजाक लगता है या फिर लगता है कि ये बहुत चीज़ें, यहाँ की चीज़ें बहुत ही ज़्यादा आसान है, बट होती नहीं है, जानता वही है। इसीलिए सुरक्षित रहिए, घर में रहिए, ज़रूरत ना हो तो बाहर मत निकलिए, मास्क लगाइए, सैनिटाइज़र यूज़ करिए, हाथों को धोइए। ये सारी चीज़ मैं हर वीडियो में बोलती हूँ और बोलती रहूँगी। तो यहाँ पे ये भी आ गए हैं और सुबह सुबह का टाइम है ना, तो सब लोग बस अपने काम में लगे पड़े हैं और देख रहे हैं धूप इधर आने को है। तो मैंने सोचा कि उससे पहले ही मैं अपने गेहूँ धोने का कार्यक्रम जो है वो ख़त्म कर देती हूँ, वरना धूप आ जाएगी ना तो फिर बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा दिक्कत होने लगती है। और धूप में काम करना मुश्किल नहीं, मेरे लिए मेरी तबीयत नहीं ठीक ना तो नामुमकिन सा अभी जो है वो हो गया है। उसके बाद मैंने गेहूँ धो दिया तो ये जो है वो ले जा, ये छत पे ले जाके ना सुखाने के लिए ये लेके जो है वो जा रहे हैं गेहूँ को। और यहाँ पे ना मैं ना स्टीम ले रही हूँ, भाप जिसको बोलते हैं ना, जिससे ना जुकाम और खांसी में मुझे बहुत ही ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। और आप सबने ही सलाह दिया था कि स्टीम लीजिए, तो यहीं पे मैं स्टीम ले रही हूँ।
तो अभी जो है वो मैंने गेहूँ धोए हैं नवरात्रि के लिए। <clears throat> थोड़ा सा लेट के बात कर रही हूँ, थकान बहुत जल्दी हो रही है। और देखो त्यौहार तो हमें अपने सेलिब्रेट करने ही है, मतलब ये त्यौहार नहीं, हमारे यहाँ पूजा होती है प्रॉपर, इसीलिए साफ नया गेहूँ धोया जाता है, नया चने की दाल की पूरी बनती है, वो सब नवमी की मतलब अष्टमी की रात को पूजा होती है और नवमी को मतलब सुबह में पूजा होती है। नाश्ते में मैंने बनाई है रोटी सब्ज़ी और आपने बोला ना कि अदरक और हल्दी भी काढ़े में डाला करो। थोड़ा सा अदरक बढ़ा दिया करो और रम्या को भी थोड़ा काढ़ा दो। और रम्या ने पिया नहीं, थोड़ा सा थोड़ा सा दिया था उसको, फिर से बनाऊँगी। और अभी नहाने भी मुझे जाना है, लेकिन थोड़ी देर के लिए लेट गई आके। और रमज़ान का महीना चल रहा है तो आ, आप सबका रोज़ा जो है मतलब जो आप मतलब मुझे उतना जानकारी तो नहीं है लेकिन मतलब जो व्रत आप लोग कर रहे हैं कैसा जा रहा है? और आप लोग दुआ करिएगा अपने भगवान से आ, मेरे लिए मेरे पूरे फैमिली के लिए। और पूरे दुनिया में अभी देख ही रहे हैं कितना ज़्यादा कोहराम मचा है। और एक हमारे और जानने वालों को कोरोना पॉजिटिव मिले हैं और उनको ना यहाँ ना गाँव में ना मतलब हॉस्पिटल की हालत आपको बताऊँगी ना, यकीन नहीं कर पाओगे आप सब। बद से बदतर है, ऑक्सीजन तो मिलना मुश्किल नहीं, नामुमकिन है यहाँ पे। बनारस ज़्यादा से ज़्यादा जा सकते हो और वहाँ भी बीएचयू की हालत ऐसी हो रखी है ना मतलब हॉस्पिटल में आप लोग ने कमेंट किया कि अगर आप पॉजिटिव भी हो ना तो जाना मत हॉस्पिटल। बात आप लोग की सही है, क्योंकि जो झेल रहा है ना, जिस पे पड़ती है ना, वही वो उस चीज़ को जान सकता है। जिस पे जो चीज़ नहीं पड़ती, अलग रहा है, मुझे भी बहुत मतलब लगता था नहीं है कोरोना मतलब उतनी सीरियस नहीं थी। और अभी हर चीज़ को सैनिटाइज़ करो, प्लीज़ हर चीज़ को करो। बाहर से कुछ भी चीज़ें आ रही हैं, थोड़ी देर के लिए उसको हवा में रखो। और उसके बाद सब्ज़ी धोने वाला भी आता है, वेजी वॉश और बहुत सारे, आप कोई भी ब्रांड का कहीं से भी अपना मतलब दुकान से ख़रीद लो। वरना बेकिंग पाउडर जो बेकिंग सोडा होता है, उसको भी कर सकते हैं आप सब्ज़ी धोने के लिए यूज़। तो <coughs> रम्या का बिस्तर कर दिया है हमने अलग और ये भी मतलब सब लोग अलग अलग ही हैं हमारे घर में। अगर थोड़े बहुत सिम्टम्स भी हैं तो बच के रहने की ज़रूरत है, ना कि पैनिक होने की मैं हर वीडियो में बोल रही हूँ आप सबसे। और मैं अपना डेली रूटीन या फिर अपनी बातें आप सबसे इसलिए शेयर करती हूँ कि घबराइए मत, ठीक हो जाएँगे और सब अच्छा होगा, माता रानी करेंगी, सब कुछ बेहतर होगा। और मंदिर तो मैं जा नहीं रही हूँ क्योंकि सख्त मनाही है मेरे को मंदिर जाने से कि आप नहीं जा सकती। और शायद मैं ज़िद करके गई तो मंदिर प्रशासन मुझे रोक दे, तो मैं नहीं जा रही, लेकिन मैं पूजा करती हूँ जितना भी हो सकता है और जो जितना भी कर सकती हूँ करने की कोशिश करती हूँ। गेहूँ धोने के बाद बड़ी थकान सी हो गई, कर ली मैंने आप सबसे इतनी सारी बातें। अच्छा लगता है मुझे आप सबसे बात करना, बहुत अच्छा लगता है। आप मेरी फैमिली के जैसे नहीं बल्कि मेरी फैमिली ही हो जितने भी लोग हैं। और कितनी खुश थी ना, एक लाख होने वाले हैं, अभी टाइम है, आप सबने चाहा तो जल्दी हो जाएंगे।
<coughs> कुछ लिखा है मैंने और शेयर करूँगी आप सबके साथ। तो थोड़ी देर बाद में मिलती हूँ, थोड़ा सा लेटे लेटे आराम कर लूँ। और ये बोल रहे हैं कि फ़ोन में ज़्यादा मत देखा कि आई से दुखाता। फ़ोन बिल्कुल भी नहीं चला रही। थोड़े बहुत इंस्टा पे काम है मेरे को, वो भी नहीं कर पा रही। जाती हूँ, बैक आ जाती हूँ। इंस्टाग्राम की आईडी है ना Gaon ki Shanti, अगर आपने वहाँ नहीं किया तो ज़रूर फॉलो करिएगा। मिलती हूँ अभी थोड़ी देर में आप सबसे।
और उसके बाद शाम हो गई थी और मैं जो हूँ वो नहा धो के सो गई थी। उसके बाद पूरे दिन मेरी हिम्मत नहीं हुई कि मैं फ़ोन मतलब उठा सकूँ। मेरा बिल्कुल भी इच्छा नहीं किया, इसलिए ब्लॉगिंग करना तो पॉसिबल नहीं है। पूरा दिन इतना धूप, इतनी गर्मी रह रही है। शाम हो गई है तो मैं जा रही हूँ हिलते हिलते <laughs> छत पे, जो गेहूँ रखे थे ना सूखने को, तो उसके ये देखिए ना कि इसकी तबीयत ख़राब है फिर भी जा रही है। तबीयत तो दोनों लोगों की ख़राब है, देख सकते हैं ये कैसे हो गए हैं। तो ये भी मेरे पीछे पीछे चल दिए, बोले कि रह द अकेले का करबू हमू आ जतनी। दोनों लोग उठा के गेहूं को लेते आएंगे। तो हम लोग नीचे लेके आ गए। और उसके बाद शाम की जो दिया बत्ती पूजा होती है वो मैं यहाँ पे कर रही हूँ। नवरात्रि हो या ना हो मतलब, लेकिन दिया बत्ती तो कर मतलब होता ही होता है। तो अभी थोड़ा सा माता रानी की कृपा दृष्टि की ज़रूरत मेरे पे ज़्यादा है, तो वही मैं यहाँ पे दिया दिखा रही हूँ। शाम हो गई है, ये शाम का ब्लॉग है, दिन में मैंने फिर कोई वीडियो नहीं बनाई है यहाँ पे। तो हो गई है रात और अभी जाके लाइट आई है। पूरा दिन इंतज़ार करती रही कि लाइट आ जाए। पूरा घर बिखरा पड़ा है, इतने सारे काम मेरे घर में पड़े हैं, इतने सारे काम पड़े हैं कि मैं दिखाऊं तो आप सुन समझें कि कहाँ के कौन से कबाड़े में रह रही हो। मतलब उस रूम का पूरा हुलिया ख़राब हुआ पड़ा है। हाँ जाओ मैं ले लो आरती। और पानी धैले बने हो जा कांटे बुलाव बाटे ये गिलसिया में। और लाइट का वेट करती रही क्योंकि एक तो गर्मी, ऊपर से तबीयत, ऊपर से ये सारी चीज़ें, तो इंतज़ार करते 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 अब जाके लाइट आई है। तो अभी फ़ोन भी चार्ज करूँगी। और ये देखिए इतने सारे ये दाने हो रखे हैं ना, मेरे को कभी दाने लाइफ में नहीं हुए, कभी नहीं हुए, लेकिन अभी तो बहुत सारे हो रखे हैं, बड़े बड़े से हो रखे हैं। जो बड़े बड़े हैं ना वो दिख रहे हैं दाने। तो बस इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करूँगी। मिलूँगी मैं आप सबसे कल एक नए ब्लॉग के साथ। और कल मुझे हॉस्पिटल भी जाना है, तो पता नहीं।
तो पता नहीं कल वीडियो बना पाऊँगी कि नहीं बना पाऊँगी। हाँ लेकिन पहले स्वास्थ्य ज़रूरी है, उसके बाद वीडियो तो आती रहेगी, जाती रहेगी। आप सबका हमारा, आप सबका प्यार बना रहेगा तो हम ऐसे ही मिलते रहेंगे, जुड़ते रहेंगे एक दूसरे के साथ। तो बस ये तो थी मेरी आज की वीडियो। आई होप कि आप सबको अच्छी लगी होगी। और अभी मैं जा रही हूँ खाना बनाने और खाना में क्या बनाऊँ समझ में नहीं आ रहा है, रोज़ क्या नया बनाऊँ। रोटी सब्ज़ी रोटी सब्ज़ी। अभी नवरात्रि चल रही है ना तो नवरात्रि में कुछ वैसे हमारे यहाँ पूड़ी, पराठा या फिर आप कुछ भी तल नहीं सकते तो इस तरह से थोड़ा सा दिक्कत होता है। लहसुन प्याज तो हम मैं ऐसे ही नहीं खाती हूँ। पूरी नवरात्रि में, सावन में, ऐसे साल में तीन चार बार हो जाता है जब हम नहीं खाते हैं। तो इसी मतलब स्थिति से हम लोग गुजर रहे हैं। तो मिलेंगे कल की वीडियो में, तब तक के लिए आप सब अपना बेहद ख्याल रखें। और इसी का नाम ज़िंदगी है, ज़िंदगी चलती रहेगी, हम सब मिलते रहेंगे।